ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ Rizwan जिस तरीके से आउट हुए थे ये कोई भूल नहीं पा रहा है। पाकिस्तान के फैंस और पाकिस्तानी मीडिया ये बोल रही है कि ऑस्ट्रेलिया ने चीटिंग करी है, Umpire ने गलत डिसीजन दिया था, इस वजह से Rizwan out हुए, वरना Rizwan out नहीं थे। अगर Rizwan out नहीं होते तो शायद पाकिस्तान दूसरा टेस्ट मैच जो था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला गया वो जीत जाता। लेकिन अब PCB यानी कि pakistan cricket बोर्ड ने बदले का मन बना लिया है। आपको बता दें कि PCB के एक सूत्र ने ये बयान दिया है कि PCB इस मुद्दे को लेकर ICC के पास जाएगी, इस मुद्दे पर ICC से बातचीत करेगी। चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि PCB के सूत्र ने क्या कुछ कहा है अपने बयान में। ज़ाका अशरफ ने इस मामले में टीम डायरेक्टर मोहम्मद हफीज से बातचीत की थी। इस दौरान हफीज ने मेलबर्न टेस्ट में Umpire के कुछ फैसलों और तकनीक के इस्तेमाल को लेकर कुछ चिंताएं जाहिर की थी। इसके बाद PCB ने इस पूरे मामले को ICC में उठाने का फैसला किया है। जिस तरीके से Rizwan out हुए वो थोड़ा कंट्रोवर्शियल जरूर था, लेकिन बार-बार चेक किया गया, हर एंगल से थर्ड Umpire ने चेक किया, स्निकोमीटर में पता चला कि थोड़ा सा जो मतलब ग्लव्स भी नहीं, ग्लव्स का जो रिस्ट बैंड होता है वो लगा था और वो स्निकोमीटर में पता चला थोड़ी सी वाइब्रेशन तो थी, इस वजह से Rizwan को आउट दिया गया। लेकिन पाकिस्तान के फैंस और पाकिस्तानी मीडिया इस चीज को मुद्दा बनाकर बैठी है, क्योंकि आपको बता दें कि पाकिस्तान जो था वो इतिहास रच देता अगर ऑस्ट्रेलिया में कोई मुकाबला जीत जाता, टेस्ट का मुकाबला, तो इतिहास रच देता और थोड़े ही कदम दूर था पाकिस्तान, क्योंकि जब Rizwan बल्लेबाजी कर रहे थे, उनके साथ आगा सलमान बल्लेबाजी कर रहे थे, तो अट्ठानवे रन की ही जरूरत थी पाकिस्तान को जीतने के लिए। लेकिन जब Rizwan out हुए तो पाकिस्तान की जो जीतने की उम्मीदें थी वो वहीं पे ध्वस्त हो गई, वहीं पे खत्म हो गई। अगर Rizwan टिके होते तो डेफिनेटली वो मुकाबला कहीं ना कहीं पाकिस्तान जीत जाती। आपको बता दें कि जो PCB के डायरेक्टर हैं यानी कि मोहम्मद हफीज, उन्होंने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी मैच के बाद तो थोड़े से तकनीक यानी कि टेक्नोलॉजी को लेकर उन्होंने सवाल उठाए थे, अंपायरिंग के डिसीजन पे भी सवाल उठाए थे, थोड़े नाखुश दिखे थे और उन्होंने अपने स्टेटमेंट में बोला था कि पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया से बेहतर खेली, लेकिन कुछ तकनीकी खामियों की वजह से पाकिस्तान को शिकस्त का सामना करना पड़ा। आपके इस पूरे मुद्दे पे क्या राय है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मैं जरूर बताइए, और आपको क्या लगता है कि क्या सच में Rizwan out थे या फिर नॉट आउट थे, ये भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मैं जरूर बताइए। साथ साथ Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें।